हेलो फ्रेंड्स, आज का सेशन हमारा रहेगा logcat के ऊपर। मतलब एंड्रॉयड के अंदर जो लॉग्स होते हैं, जो जैसे कोई भी स्मॉल मैसेज या कोई भी सिस्टम मैसेज हमको शो करवाना होता है डिबगिंग के लिए। जैसे मैं कोई प्रोसेस को चला रहा हूँ या कोई भी काम एग्जीक्यूट करवा रहा हूँ मेरे एंड्रॉयड कोड के अंदर और मैं चेक करना चाहता हूँ कि सही वैल्यू आ रही कि नहीं आ रही है, कोई चीज़ रिटर्न कर रहा हूँ तो वो सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कहीं पे भी मेरे को चेक्स लगाने कि हाँ भाई ये जो चीज़ है कोड ये यहाँ तक फंक्शन सही कर रहा है कि नहीं कर रहा है, या कोई मैसेज थ्रो करवाना है जो मेरे लिए हो, एज अ डेवलपर के लिए ही हो, तो मैं किसका यूज़ करता हूँ, लॉग्स का यूज़ करता हूँ। तो लॉग को हम कैसे लिखते हैं, कैसे उसको व्यू करते हैं, तो और कहाँ दिखता है लॉग, वो सारा कुछ आज अपन इस सेशन में करने वाले हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक्चुअल में लॉग होता क्या है। देखो लॉग को अपन बहुत पहले से जानते हैं। जैसे आप फ़ोन यूज़ करते हो तो फ़ोन के अंदर आप देखते हो कॉल लॉग। लॉग एक्चुअल में क्या होता है, बहुत ही कलेक्टिवली ऑफिशियल डेटा अगर कहीं पे रखा हुआ है तो उसको हम लॉग कह सकते हैं। तो अगर आप ऑफिस के अंदर देखते हो कि बहुत सारी फाइल्स पड़ी है तो उनको हम फाइल लॉग कह सकते हैं। वैसे ही अगर आप देखोगे कॉलिंग अगर आप करते हो, फ़ोन के अंदर कॉल यूज़ करते हो तो कॉल्स अगर आती है जाती है, रिसीव होती है, मिस कॉल हो जाती है, आप कॉल करते हो तो वो सब एक लॉग में मतलब एक पर्टिकुलर फॉर्मेट में स्टोर हो रहा है, एक सिमिलर डेटा, तो उसको भी हम एक लॉग से प्रोनाउंस करते हैं। वैसे ही एंड्रॉयड भी अपने सारे जो भी लॉग्स होते हैं, जो भी सिस्टम के मैसेजेस होते हैं, वो logcat में शो करवाता है। मतलब अगर आप Android Studio को चलाएंगे और डिबगिंग मोड ऑन रखेंगे हमारे फ़ोन का, तो हम देख पाएंगे कि सिस्टम के जितने भी मैसेजेस हैं वो जो वो थ्रो करता है वो हम जो logcat है उसमें हम देख सकते हैं कि एरर आ रही है या कोई वार्निंग है या कोई इंफॉर्मेशन है या डिबग में उसने शो करवाया। तो ये सारी चीज़ें हम कॉल लाइट जो logcat होता है उसमें हम देख सकते हैं। तो पहला पॉइंट तो ये होता है कॉल लॉग का कि वो जितने भी सिस्टम मैसेजेस होते हैं वो सारा वहाँ शो करवाता है। दूसरा होता है कि फॉर अ डेवलपर पर्सपेक्टिव मेरे को कुछ भी शो करवाना है तो मैं उस चीज़ को कैसे शो करवाऊंगा, लॉग की हेल्प से। तो वो भी कहाँ दिखेगा, logcat में ही दिखेगा। ठीक है, एक और चीज़ होती है इसमें कि बहुत सारे कॉल लॉग्स अगर आएंगे ना तो जैसे आप कोई भी मैसेज मैसेज वाला जब जैसे अपन टोस्ट करते हैं या कोई भी ऐसी चीज़ नोटिफिकेशन करते हैं तो वो कभी स्टोर नहीं होता। मतलब कि आप प्रीवियस नहीं देख सकते पहले क्या मैसेज शो हुआ था या पहले क्या टोस्ट शो हुआ था। जो अब नया टोस्ट आया है वो प्रीवियस को ओवरराइट कर देगा। लेकिन लॉग में क्या होता है, आपके पास एक पूरा रिकॉर्ड रहता है, आप पूरा हिस्ट्री में जाके देख सकते हो कि पहला उस टाइम पे क्या लॉग हुआ था। जब तक आप उसको क्लियर नहीं करते हो वो सारे लॉग आपके लिए एक्सेसिबल होते हैं। ठीक है, तो आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हो कि एक logcat का जो व्यू है वो आपको दिख रहा है कि लॉग्स कैसे शो होते हैं logcat के अंदर। जो Android Studio में अभी मैं आपको बताऊंगा कि Android Studio में एक्चुअल में logcat आता कहाँ है। नीचे की साइड में एक ऑप्शन होता है, विंडो कह सकते हैं उसको, logcat विंडो। जैसे आप उसको ओपन करोगे तो वहाँ पे आपको सारे लॉग्स दिख जाएंगे, करंट वाले भी, मतलब उस पर्टिकुलर जो ऐप है उसके जितने लॉग्स हैं वो तो दिखेंगे, सिस्टम के कोई लॉग्स आ रहे हैं तो वो भी वहीं पे दिख जाएंगे आपको। ठीक है, और आपने जो लॉग करवाना है, आप जो लॉग का कोड लिखा है वो जो लॉग हुआ है वो भी आपको दिख जाएगा वहाँ पे।
अब जो बेसिक्स हैं कि एक लॉग का सिंटेक्स क्या होता है, तो सिंपल सा होता है log dot D, D stands for यहाँ पे डीबग। अभी हम पढ़ेंगे और भी इसके बारे में क्या होता है कि क्यों डी यूज़ हुआ है, क्यों कभी आई यूज़ होता है, क्यों कभी ई यूज़ होता है, तो सारी चीज़ें पढ़ेंगे। उसके पहले अपन समझते हैं कि इसमें दो पैरामीटर्स चाहिए होते हैं इस मेथड को। सबसे पहला होता है टैग और दूसरा होता है मैसेज। अब ये टैग और मैसेज क्या है, देखो मैसेज तो वो है जो आप शो करवाना चाहते हो, ठीक है। टैग क्या है, टैग से आप आइडेंटिफाई करोगे कि जैसे आपने अपने कोड में दस लॉग लगा लिए, अब आप कैसे आइडेंटिफाई करोगे कौन सा मैसेज कब शो हो रहा है, तो हम क्या करेंगे डिफरेंट डिफरेंट टैग्स लगा देंगे उसके साथ में, और जो टैग की वैल्यू होती है वो आपकी जो होती है स्ट्रिंग के अंदर ही होती है। तो आपने पहले चेक करवाया कि भाई ऑड इवन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, तो आपने वहाँ पे जो टैग लिया वो चेक ले लिया, ठीक है। देन आप कहीं मैसेज शो करवा रहे हो तो उसका आपने टैग लिया वो मैसेज ले लिया। जिससे कि आप जब भी Logcat देखोगे तो लेफ्ट हैंड साइड में आपका टैग दिखेगा, फिर कॉलन आएगा और राइट हैंड साइड में आपका जो आपने मैसेज शो करवाना है वो दिखेगा, ठीक है। तो ये एक सिंपल सा सिंटेक्स होता है। एंड देन लॉग के अंदर बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं कि आप डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस में उनको शो करवा सकते हो। जैसे कि इनके मेथड्स होते हैं different different dot log dot E for error, अगर आपको कोई एरर मेथड शो करवाना है। अब इनकी प्रायोरिटी भी होती है। अब इसको ऐसे समझते हैं कि जो प्रायोरिटी जिनकी हाई होती है उनके जो लॉग्स हैं वो पहले दिखेंगे और उनका कलर भी चेंज होगा। जैसे एरर है तो वो एरर वाला जो भी लॉग है, मतलब लॉग डॉट ई से कराया गया कोई भी लॉग आपको प्रायोरिटी में हाई दिखेगा और कलर में रेड कलर में दिखेगा। तो जब भी आपको कहीं लग रहा है कि जैसे यहाँ पे एरर आ, आ सकती है, जैसे आप ट्राई कैच ब्लॉक लगाते हो, मतलब ट्राई कैच का ब्लॉक्स लगाते हो, उसमें आप कैच में जब भी आएगा मतलब कोई एक्सेप्शन आई है, तो वहाँ पे आप लॉग डॉट ई करवा के अपने एरर को आप वहाँ Logcat में प्रिंट करवा सकते हो, जिससे कि मेरे को मतलब एज ए डेवलपर आपको पता लग जाएगा कि भाई ये एरर क्यों आई, ठीक है। तो आप एरर जैसे ही आपका ऐप क्रैश हो गया तो आप Logcat में जाके देख सकते हो कि यार ये मैंने एरर जो आई थी वो प्रिंट करवाई है, तो कौन सी एरर है, किस वजह से आ रही है, कि इनपुट आउटपुट एक्सेप्शन आया है कि किस नल पॉइंटर एक्सेप्शन आया है, किस वजह से ये जो मेरी ऐप है वो क्रैश हुई है। तो आपको आइडिया आइडिया लग जाएगा वहाँ से। तो लॉग डॉट ई कराने से क्या होगा कि आपको जो प्रायोरिटी है वो हाई मिलेगी, ठीक है। तो जब भी कोई आपको ऐसा केस लगे कि एरर आएगी, जहाँ पे भी एरर शो होगी, तो एरर को प्रिंट करवाना है तो आप लॉग डॉट ई से करा सकते हो। फिर आता है लॉग डॉट डब्ल्यू, जो बेसिकली हम नहीं करते, क्योंकि वार्निंग्स जो भी है ना वो आपका सिस्टम या एंड्रॉयड मैनेजर ही आपको थ्रो करेगा कि यार यहाँ पे एरर क्रिएट हो सकती है। आप देखते हो Android Studio के अंदर भी बहुत सारी वार्निंग्स आती है, ऑरेंज कलर का सिग्नल होता है उनका, ऑरेंज बैकग्राउंड आ जाएगा या ऑरेंज कलर की लाइन आ जाएगी उसके ऊपर, दैट मीन्स कि यहाँ पे एरर क्रिएट हो सकते हैं इन फ्यूचर, ठीक है। नहीं भी हो एक अलग बात है, बट उसका कहना यह है कि अगर आप ऐसी चीज़ें यूज़ करो या यहाँ पे कर रहे हो तो यहाँ पे नल आने के चांसेस है, यहाँ पे ये चीज़ें इनपुट आउटपुट एक्सेप्शन आ सकती है, तो पहले से आपको वार्न करता है। तो जो भी वार्निंग्स होगी वो डब्ल्यू से होती है, लॉग डॉट डब्ल्यू से जो भी कराओगे तो इसकी प्रायोरिटी ई से कम होती है, बाकी सबसे हाई होती है। देन आता है आपका log dot I, I for information. तो कोई भी इन्फो करके लॉग्स जो जितने भी होंगे वो सिस्टम से ही रिलेटेड होंगे इन्फॉर्मेशन के रिगार्डिंग, तो वो लॉग डॉट आई से आते हैं। देन आता है लॉग डॉट डीबग, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। जो हम जिस फेज में लॉग्स करवाएंगे वो लॉग डॉट डी डी करवाएंगे और एरर्स के लिए हम कराएंगे log dot log dot E, ठीक है। डी का मतलब होता है डीबग, डीबग यानी कि डेवलपमेंट प्रोसेस के टाइम में जितने भी आपने लॉग्स कराए वो सारे दिखेंगे। जैसे ही आपने ऐप को लाइव कर दिया उसके बाद में जो भी आपने डीबग मोड में लॉग कराए थे वो अब नहीं दिखेंगे। तो ये एक तरह से सिक्योर्ड वे है, क्योंकि हालांकि अब तो अब काफ़ी सारी चीज़ें आ चुकी है, एंड्रॉयड बहुत सिक्योर हो चुका है कि अब रिवर्स इंजीनियरिंग नहीं हो सकती, लेकिन अगर कोई मेरे लॉग्स को एक्सेस कर सकता है तो प्रॉब्लम है ना, मेरा डेटा चुरा सकता है या मेरे कॉन्सेप्ट या जो भी है। तो ये क्या चीज़ है कि अगर आपने लॉग डॉट डी से मैसेज को लॉग करवाया है तो उससे क्या होगा, जब तक वो डेवलपमेंट मोड में है तब तक आपको उसके लॉग्स दिखेंगे, जब वो फाइनलाइज हो गया मतलब कि लाइव हो चुका है तब आपको उसके लॉग्स कोई भी नहीं निकाल सकता, ठीक है। देन आता है लॉग डॉट वी, जो कि वर्बोज होता है। वर्बोज यानी कि जितने भी लॉग्स हैं वो इसके अंडर आते हैं। जब भी आप वर्बोज सेलेक्ट करोगे या वर्बोज में करोगे तो जितने भी लॉग्स की कैटेगरी है उन सब में वो सारे इंक्लूड करता है, ठीक है। तो जितने भी हमने ऊपर अभी पढ़े हैं वो सारे are all are included in verbose, मतलब कि लॉग डॉट वी के अंदर। यहाँ पे आप देख सकते हो एक सिंपल सा logcat का जो मैसेज फॉर्मेट होता है वो कैसा दिखता है। मतलब अभी आपने देखा था ये जो इतने सारे लॉग्स आपको दिख रहे हैं, ये बहुत सारे लॉग्स हैं, मतलब एक साथ कई सारे लॉग्स यहाँ पे शो हो रहे हैं। देख सकते हो रेड कलर में जो है वो वार्निंग का एरर का है, देन आई में मतलब हल्का सा ग्रेइश कलर है उसमें आपको आई वाले दिख जाएंगे, इन्फो वाले, ठीक है। जो नॉर्मल वार्निंग वाले हैं वो आपको वाइट कलर में दिख जाएंगे, देख सकते हो आप डब्लू, यहाँ पे जो डब्लू है वो वार्निंग का है, आई जो है वो इन्फो का है, देन ई जो है वो एरर से रिलेटेड है, ठीक है। तो ऐसे ही ये जो एक पूरा सिंटेक्स होता है ये किस पर्टिकुलर फॉर्मेट में होता है वो यहाँ पे मैंने बताने की कोशिश की है। सबसे पहले डेट और टाइम आता है, उसके बाद पीआईडी और टीआईडी। अब पीआईडी और टीआईडी क्या होता है? पीआईडी होता है आपकी प्रोसेस आईडी या आइडेंटिफायर कह सकते हो, और टीआईडी होता है आपका थ्रेड आइडेंटिफायर। तो बहुत सारे थ्रेड्स चलते हैं और हर थ्रेड्स में कई सारे मल्टीपल प्रोसेसेस चलते हैं, तो उनकी जो आईडी है, उनकी जो नंबरिंग है वो आती है इसमें। तो आप देख सकते हो पहले तो डेट आ गया, देन टाइम आ गया, फिर आप यहाँ देख सकते हो टू वन सेवन सेवन, तो ये पीआईडी है यानी कि प्रोसेस की आईडी है। देन जो फोर फाइव थ्री थ्री है वो आपकी टीआईडी है यानी कि थ्रेड आईडी है। उसके बाद में आता है पैकेज प्रायोरिटी। अगर आपका सिस्टम कॉल है तब तो वो वहाँ पे सिस्टम ही आएगा, ठीक है, सिस्टम प्रोसेस या सिस्टम कॉल ये लिखा हुआ आएगा। लेकिन अगर कोई ऐप चल रही है, ऐप रन हो रही है, जैसे आपकी ऐप रन हो रही है, तो आपका पैकेज नेम जो है वो यहाँ शो करेगा इस जगह पे।
देन आता है यहाँ पे डी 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 किसको रिप्रेजेंट कराई, जैसे मैंने लॉग डॉट डी करवाया है तो यहाँ डी में मेरा जो टैग है, मतलब जो मेरा लॉग है वो दिखेगा। अगर मैंने लॉग डॉट वी कराया होता तो मेरा जो लॉग है वो वी के साथ दिखता। अगर मैंने एरर में कराया होता तो लॉग डॉट ई से करवाया होता तो ई स्लैश करके दिखता मेरे को, ठीक है। स्लैश ये जो वाईफाई कंडीशन कंट्रोल आ रहा है ये है जो टैग हम देते हैं। तो ये जो लॉग है इसमें इसका टैग क्या हो गया, wifi condition control and colon के बाद में जो ये आपको दिख रहा है स्कैन रिजल्ट रेडी इवेंट, ये वो मैसेज थ्रो हुआ है। तो जो भी आपको मैसेज आप वहाँ लिखोगे वो एक कॉलन के बाद में शो होगा, मतलब सबसे लास्ट में जो शो होगा वो आपका मैसेज शो होगा और उससे पहले कॉलन शो होगा और कॉलन से जस्ट पहले आपका टैग शो होगा, ठीक है। तो ये एक बेसिक फॉर्मेट होता है इसका लॉग का, ठीक है। और यहाँ पे एक सिंपल सा लॉग का एग्जाम्पल आप देख सकते हो, ये हम प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करके देखेंगे और फिर एग्जीक्यूट करके देखेंगे। तो चलते हैं सीधा Android Studio के पास। तो यहाँ मैंने Android Studio ओपन कर दिया है, हम एक नया प्रोजेक्ट बना लेते हैं। आप बने बने प्रोजेक्ट में भी लॉग लगा सकते हो, लॉग्स तो कहीं पे भी लगा सकते हो आप, जहाँ पे भी आपको चेक करना है रन टाइम पे। टोस्ट होता है, जैसे कि टोस्ट होता है यूज़र को नोटिफाई करने के लिए, लॉग होता है हमारे लिए, ठीक है। तो आप कोई भी प्रोजेक्ट में लगा सकते हो। मैं हमेशा एक नया प्रोजेक्ट ओपन करता हूँ ताकि आपको क्लियरिटी रहे सारी चीज़ों की, इसलिए हम यहाँ पे एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं। मैंने यहाँ पे एम्प्टी एक्टिविटी सेलेक्ट कर ली है, ऐप का कोई भी नाम दे देना। आप कोई से भी ऐप में जो आपका ऐप आपने बना रखा है उसमें भी आप लॉग ऐड कर सकते हो, ठीक है। यहाँ मैंने फिनिश कर दिया है। तो यहाँ देखो मेरा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। स्टार्ट करते स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि Logcat, देखो नीचे की साइड में यहाँ पे विंडो दिख रहा है आपको ये वाला, इस पर आप क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे ओपन हो जाएगा Logcat. तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जैसे मैंने उस पर क्लिक किया तो ये वाली जो पोर्शन है यहाँ पे आपके सारे लॉग्स दिखेंगे। और लॉग्स हमेशा कनेक्टेड डिवाइस के दिखते हैं, यानी कि अगर आपने फ़ोन को कनेक्ट रख, कर रखा है अपने एडीबी से, मतलब यूएसबी से कनेक्ट करके, तो फ़ोन की जो फ़ोन डिवाइस होगी उसके सारे लॉग्स आ रहे होंगे, या फिर अगर आपने एवीडी चला रखा है तो एवीडी के लॉग्स आएंगे। तो अभी मेरा कोई भी डिवाइस कनेक्टेड नहीं, तो आप यहाँ देख सकते हो नो कनेक्टेड डिवाइस, तो कुछ भी लॉग्स नहीं आ रहे। ऑब्वियसली लॉग्स किसके होंगे, किसी फ़ोन के रिगार्डिंग ही होंगे, मतलब फ़ोन के अंदर जो भी मैसेजेस थ्रो हो रहे हैं वो लॉग्स में आ रहे हैं, तो कोई ना कोई डिवाइस होनी चाहिए तो आपको दिखेगा यहाँ पे। तो हम पहले यहाँ पे कोड करेंगे, फिर रन करेंगे, रन करेंगे करेंगे तो एक एवीडी पे चलाएंगे, तो एवीडी में ऑटोमेटिकली उसके जो लॉग्स हैं वहाँ पे शो होना स्टार्ट हो जाएगा। और हमारा लॉग भी जब एग्जीक्यूशन में आएगा, जब ये पर्टिकुलर जो भी कोड मैंने जहाँ पे भी लिखा है वो एग्जीक्यूशन में आएगा, तब वहाँ पे उसका रिस्पेक्टिव लॉग शो हो जाएगा। तो स्टार्ट कर दें, मैं इसको अभी के लिए हाइड कर देता हूँ। अब यहाँ पे लॉग करवाने के लिए हमेशा सबसे पहले लिखना है लॉग।
ठीक है। जैसे ही लॉग लिखोगे, लॉग के बाद में डॉट, अब डॉट के बाद में आपको स्मॉल लेटर्स को यूज़ करना है। अगर डीबग करना चाहते हो तो डी, वार्निंग एरर देना चाहते हो तो ई, वार्निंग को शो कराना है तो डब्लू, इन्फो को शो कराना है तो आई, वर्बोस में शो कराना है तो वी, ऐसे काफ़ी सारे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। मोस्टली केसेस में आपको सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत पड़ेगी वो लॉग डॉट डी की पड़ेगी, यानी डीबग की, क्योंकि उसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी है। क्योंकि हम नॉर्मली ज़्यादातर जो लॉग्स करवाएंगे वो हमारी कुछ चेकिंग पर्पज़ के लिए करवाएंगे, और सेकंड जो हमारा प्रायोरिटी पे रहेगा वो एरर को शो कराने के लिए होगा। तो आइदर लॉग डॉट डी या फिर लॉग डॉट ई, ये दो ज़्यादा ज़रूरत में आएंगे आपके। अब जैसे ही मेथड कॉल होता है तो उसको दो चीज़ें चाहिए होती है, आप यहाँ देख सकते हो, एक टैग और एक मैसेज। तो टैग का भी स्ट्रिंग फॉर्मेट है और मैसेज का भी स्ट्रिंग फॉर्मेट है, तो आप ऐसे भी कर सकते हो टेस्ट टेस्ट लॉग, ठीक है। तो सिंपल सा यहाँ पे मैंने जो टैग दिया है वो भी टेस्ट दिया है और उसके अंदर मैसेज जो करवा रहा हूँ वो टेस्ट लॉग करवा रहा हूँ। तो मेरे को कॉलन के इस साइड दिखेगा टेस्ट और कॉलन के इस साइड दिखेगा मेरे को राइट हैंड साइड में दिखेगा टेस्ट लॉग, ठीक है। आप एक और चीज़ कर सकते हो, जैसे कि ये एक लॉग कर दिया, अपन दूसरा एक लॉग बनाते हैं लॉग डॉट डी, और इस बार मैं क्या करता हूँ वेरिएबल भी पास कर सकता हूँ। तो आप कई बार कांस्टेंट भी पास कर सकते हो। अब कांस्टेंट कांस्टेंट्स का फ़ायदा क्या होगा, कांस्टेंट्स का फ़ायदा ऐसा होगा कि आपको बार बार मतलब याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको आइडेंटिफाई आइडेंटिफाइड रहेगा कि यार ये चीज़ जो है वो इस टैग से आ रही है, मतलब इस कांस्टेंट से आ रही है, इसकी वैल्यू बार बार चेंज नहीं हो रही है। और कई बार अपन इसको और ईजी करने के लिए हम क्या करते हैं कि जो एक्टिविटी का नेम है उसी नाम से उस कांस्टेंट को बना देते हैं। जैसे इस एक्टिविटी का नाम है मेन एक्टिविटी, वैसे ही आपकी क्लास जो प्रोजेक्ट आप बना रहे होंगे, कोई भी क्लास बना, जैसे चैट की कोई एक्टिविटी है तो उस उस एक्टिविटी का नाम होगा चैट एक्टिविटी। तो उस पर्टिकुलर एक्टिविटी में जितने भी आपको लॉग्स करवाने हैं आप चैट एक्टिविटी कांस्टेंट को ले सकते हो उस टैग के अंदर। उससे मैं आपको बताता हूँ बेनिफिट क्या होगा। जैसे आपको उस पर्टिकुलर एक्टिविटी के लॉग चेक करना है तो आप सिर्फ उस एक्टिविटी का नाम लिखोगे तो उसी एक्टिविटी के जितने भी लॉग्स आप उस क्लास में आपने करवाए वही दिखेंगे आपको। इसमें एक सर्च का ऑप्शन होता है, आप logcat में यहाँ पे देखें सर्च का ऑप्शन होता है, तो ये यहाँ पे ईजी हो जाता है आपके लिए। तो उसको कांस्टेंट को यूज़ करने के लिए या नॉर्मल यूज़ करने के लिए आप एक स्ट्रिंग बना सकते हो। मैंने यहाँ पे स्ट्रिंग बनाई, स्ट्रिंग टैग इक्वल्स टू इधर मैं नाम दे देता हूँ, ठीक है। देन आपको क्या करना है, इस टैग को कॉल करना है और फिर जो भी आपको मैसेज प्रिंट करवाना है, ठीक है, जो भी आपको उस समय रन टाइम पे चेक करवाना है, वैल्यूज प्रिंट करवानी है अपने लॉग में, वो आप यहाँ मैसेज डाल सकते हो और उसके रिस्पेक्ट में जो भी आपको टैग लगाना है वो आप वहाँ लगा सकते हो, ठीक है। तो दोनों लॉग्स होंगे, अब दोनों लॉग्स को हम चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए हम इसको रन करके देखते हैं। तो यहाँ मेरा एवीडी स्टार्ट हो रहा है, तो प्रोजेक्ट इंस्टॉल हो चुका है, देखते हैं।
तो यहाँ देख सकते हो सिंपल से हमने कुछ कोड में कुछ कुछ भी नहीं किया, तो सिंपल हेलो वर्ल्ड मेरा प्रोजेक्ट ओपन हो चुका है। हमको यहाँ पे नहीं देखना है, हमको कहाँ देखना है, logcat में देखना है। तो चलते हैं logcat के अंदर। ये मैंने ओपन कर लिया logcat. अब हम यहाँ सर्च करने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो अभी पहले थोड़ी देर पहले जब हमने ओपन किया था तो कुछ भी शो नहीं हो रहा था। अभी आप देखोगे काफ़ी सारे लॉग्स यहाँ शो होने स्टार्ट हो गए और यहाँ पे नो डिवाइसेस आ रहा था, यहाँ नो ऐप्स आ रहा था। तो यहाँ देख सकते हो कि एमुलेटर आ रहा है, जो मैंने वर्चुअल डिवाइस बनाई है उसका नेम यहाँ पे आ रहा है, एंड यहाँ पे जो मैंने ऐप ओपन कर रखी है उसका पैकेज नेम यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। देन यहाँ जो पॉइंट है वो आता है कि आपको इनमें से कौन सा ओपन करना है। तो जैसे कि मेरे को अगर वर्बोस होगा तो मैंने जैसे कि आपको पहले बताया था वर्बोस यानी सारे जो लॉग्स है उसमें आ जाएंगे। अब अगर आपको एरर्स वाले लॉग देखने हैं तो आप एरर पे क्लिक करोगे तो केवल एरर वाले आएंगे। तो आप देख सकते हो रेड कलर का जो एरर आ रहा है वो एक ही आ रहा है, ठीक है। और ये एरर जरूरी नहीं हमारी ऐप से रिलेटेड हो, ये सिस्टम एरर्स भी हो सकते हैं, ठीक है। जो बैकग्राउंड में जितनी भी प्रोसेस चल रही है उनके लॉग्स भी हमको शो होते हैं, क्योंकि हमने हमारे फ़ोन को या एवीडी को कनेक्ट कर रखा है डीबग मोड में, तो जो इंटरनल लॉग्स हैं वो भी हम शो कर सकते हैं, मतलब हमको शो हो सकते हैं वो, ठीक है। तो ये सिस्टम के भी लॉग्स यहाँ शो होते हैं। अब हमको हमारे ऐप्स के करने हैं, तो हमने डीबग में किया था तो डीबग पे क्लिक कर दो, तो यहाँ देखो डीबग वाले सारे लॉग आ गए। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो मेरे लॉग्स भी यहाँ शो हो चुके हैं। मैं उनको सेलेक्ट करके बताता हूँ आपको। ये देखो, ये जो अपन ने लॉग्स ओपन करवाए थे, एक तो मैंने लॉग कराया था टेस्ट करके और एक करवाया था फर्स्ट लॉग करके। एक में अपन ने वेरिएबल बना के टैग को डाला था, एक में डायरेक्टली मैंने स्ट्रिंग पास करी थी एज अ टैग वैल्यू। तो दोनों ही लॉग्स यहाँ पे देखो साइमल्टेनियसली आपको दिख जाएंगे, ठीक है। और जैसा कि मैंने पैटर्न बताया था आपको, पहले आएगा date, then time, then PID, then TID, यानी कि पीआईडी हो गया आपका प्रोसेस आईडी, एंड then हो गया आपका थ्रेड आईडी, और उसके बाद में आपका जो पैकेज नेम है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो पैकेज नेम, देन आता है आपका डी, क्योंकि हमने लॉग डॉट डी कराया तो कैपिटल डी रिफर करता है डीबग को, क्योंकि हमने लॉग डॉट डी कराया, हमने किस में कराया, डीबग के अंदर। देन स्लैश, और जो हमने नाम दिया था, हमने क्या दिया था इस टैग के अंदर, फर्स्ट लॉग, तो यहाँ देख सकते हो उसका जो टैग आया है वो यहाँ पे आ गया। देन कॉलन, और उस कॉलन के जस्ट बाद में हमारा जो भी मैसेज था वो यहाँ पे आ गया। तो ये इसका प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन था। तो आज वाले सेशन में हमने पढ़ा कैसे लॉग को क्रिएट किया जाता है, कैसे उसको व्यू किया जाता है, कैसे कहाँ यूज़ आता है, लॉग का क्या यूज़ है और कहाँ दिखता है logcat. एक्चुअल में सारे जो लॉग्स हम शो करवाते हैं क्रिएट करवा के, वो एक्चुअल में दिखते कहाँ हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने आज के सेशन में कवर अप करी। आज की क्लास के लिए इतना ही, थैंक यू.